नमस्कार, मैं हूं अमित कटोच। स्वागत आपका आपके अपने channel basic math and GK with Amit में। आज हम हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग द्वारा 2021 में विभिन्न परीक्षा में पूछे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे, जो कि डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में पूछे गए हैं। यह इस सीरीज़ की फर्स्ट वीडियो है जिसमें आपको HPGK प्लस दूसरा जो जनरल जीके है उसके जो आपको डिफरेंट क्वेश्चन जो है देखने को मिलेंगे। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के कुनिहार अधिराज्य का अंतिम शासक कौन था? चार ऑप्शन आपके पास हैं, हरदेव सिंह, हितेंद्र सिंह, प्रताप सिंह या फिर दिलीप सिंह। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए, हरदेव सिंह। कुनिहार जो राज्य है उसकी स्थापना जो है जम्मू से आए अबोज देव ने ग्यारह सौ चौवन ईस्वी में 1154 में करी थी और इसकी राजधानी हाटकोटी थी और इसके अंतिम शासक राव हरदेव सिंह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kasauli was founded in which year? किस वर्ष कसौली स्थापित किया गया? 1821, 1842, 1861 या फिर 1881। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी 1842। कसौली सोलन डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है और यहाँ पर जो है हिमाचल प्रदेश के बहुत ही महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूट और टूरिज्म की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विधानसभा चुनाव हिमाचल प्रदेश में कब हुए? First Vidhan Sabha election was held in HP in which year? 1951, 1952, 1954 या फिर 1956। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए 1951। ये क्वेश्चन जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइप से पूछा जाता है। जब पूछा जाएगा आपको कि हिमाचल प्रदेश में सरकार कब बनी तो उसका जो राइट आंसर होगा 1952, क्योंकि ये इलेक्शन जो है नवंबर 1951 में हुए थे और गवर्नमेंट जो है 1952 मार्च में बनी थी और जिसमें बाईस परमार हिमाचल प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री बने थे। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो कई बार जो हम इसको गलत कर देते हैं। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में किस जिले में मुलांग घाटी स्थित है? Mulang valley is located in which district of Himachal Pradesh? इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए लाहौल स्पीति। मैंने हिमाचल प्रदेश की जितनी भी वैलीज हैं उनके ऊपर एक वीडियो बनाई है जिसमें ऑलमोस्ट सभी वैलीज कवर हैं। तो अगर आप में से जिसने वीडियो नहीं देखी है तो वीडियो को जरूर देखें, आपको जो है हंड्रेड परसेंट उससे हेल्प जरूर मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर मलायु किला स्थित है? Malayu fort is located at which place in HP? Rohru, Sangla, Keylong या फिर नालागढ़। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी नालागढ़। नालागढ़ जो है डिस्ट्रिक्ट सोलन में पड़ता है और ये जो है राजा अमीर सिंह थापा ने उस टाइम बनाया था। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि आगे भी आपको इस सीरीज़ की नोटिफिकेशन जो है आपको मिलती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Guru Gobind Singh visited Mandi in which year? किस वर्ष जो है गुरु गोविंद सिंह मंडी आए थे? 1514, 1622, 1735 या फिर 1685। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी 1685। गुरु गोविंद सिंह जो है सेवनटीन सेंचुरी में मंडी डिस्ट्रिक्ट में आए थे। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश के किस स्थान पर एटर्नल विश्वविद्यालय स्थित है? बाकना घाट, बारू साहिब, बाथू या फिर Baddi. Most most important question है, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में ये आजकल पूछा जा रहा है। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी बारू साहिब में। जो इंटरनल यूनिवर्सिटी है ये हिमाचल प्रदेश में एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है जो कि बारू साहिब में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में प्रसिद्ध व्यक्ति हवलदार संजय कुमार संबंधित हैं? इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए बिलासपुर। हवलदार संजय कुमार जो हैं एक राइफल मैन थे जिन्हें जो है 1999 में कारगिल युद्ध के दौरान अदम्य शौर्य का प्रदर्शन करने के लिए परमवीर चक्र भारत के सबसे बड़े सम्मान से जो है उन्हें सम्मानित किया गया था और ये सम्मान जो है उन्हें जीवित रहते हुए दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं? How many national park in Himachal Pradesh? इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी फाइव। बुक्स में जो है किसी बुक्स में दो दिए हैं, किसी बुक्स में जो है तीन दिए हैं, बट जो लेटेस्ट है उसमें जो है फाइव नेशनल पार्क हिमाचल प्रदेश में है। हिमाचल प्रदेश फॉरेस्ट डिपार्टमेंट की जो रिपोर्ट 2021 में आई है उसमें जो है ये बिल्कुल क्लियर करे हैं कि हिमाचल प्रदेश में कितने नेशनल पार्क हैं, कितनी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं, तो उनके ऊपर भी हमने वीडियो बनाई है, तो अगर आपने नहीं देखी है तो उसको भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है, हिमाचल प्रदेश में कितने वन्य जीव अभयारण्य हैं? How many wildlife sanctuaries in Himachal Pradesh? Maximum का आंसर जो है थर्टी टू होगा, बट इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन बी ट्वेंटी सिक्स। अगर आपको इसमें डॉट है थर्टी टू से ट्वेंटी सिक्स कैसे बने तो आप वीडियो ज़रूर देखें, इसका लिंक जो है मैंने इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अरुणाचल प्रदेश का सबसे ऊंचा शिखर कौन सा है? ये क्वेश्चन भी पूछा गया है।
इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन सी कांगटो। कांगटो जो है ईस्टर्न पीक का सबसे ऊंचा पॉइंट है जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी कांगटो। इसकी हाइट 7060 मीटर है। नेक्स्ट है, किस वर्ष प्रोजेक्ट टाइगर का शुभारंभ हुआ? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए 1973। इजी क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एम एस गोपाल कृष्ण किस संगीत वाद्य यंत्र से जुड़े हैं? M S Gopal Krishna is associated with which musical instrument? Veena, santoor, violin या फिर सितार। इसका जो राइट आंसर है वो option C violin. M S Gopal Krishna जो है दक्षिणी भारत से संबंधित थे, जिनका निधन 2013 में हुआ था। उन्हें पद्म भूषण और पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिक्स क्वेश्चन लिए हैं। शयन का संधि विच्छेद क्या है? इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी शे प्लस अन। इस वीडियो में जो हमने मिक्स क्वेश्चन लिए हैं ये इस सीरीज की फर्स्ट वीडियो है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। हम जो है आगे भी आपको इस सीरीज़ की वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे जिसमें 2021 में जितने भी एग्ज़ाम हुए हैं उनके जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं, थोड़े डिफिकल्ट क्वेश्चन हैं, उनको जो है हम वीडियो में लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बेशक में समास है कौन सा? द्वंद्व, तत्पुरुष, बहुव्रीहि या फिर अव्ययीभाव समास। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी अव्ययीभाव समास। अव्ययीभाव समास में जो है प्रथम पद प्रधान होता है, जैसे बेशक में बे लगने से जो है इस शब्द की परिभाषा बिल्कुल बदल गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिरगुल मंदिर हिमाचल प्रदेश के किस जिले में स्थित है? Shirgul temple situated in which district Himachal Pradesh? Sirmaur, Kinnaur, Solan या फिर कुल्लू। इसका जो राइट आंसर है वो option A Sirmaur district. Important question है क्योंकि अब जो ऐसे मंदिर हैं जिन्हें पहले कम पूछा जाता था अब उन्हें पूछा जा रहा है। तो सिरगुल मंदिर जो है ये चूड़धार चोटी के ऊपर स्थित है जो कि सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में पड़ती है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, X-ray was discovered by. X-ray जो है किसने डिस्कवर किया? इसका जो राइट आंसर है वो option C W C Roentgen. Next question है, स्पिरिट इज, स्पिरिट क्या है? चार ऑप्शन आपको दिए हैं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन ए मेथिकल अल्कोहल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which Veda deals with magical formula? कौन सा वेद मायावी नुस्खे से संबंधित है? इसका जो राइट आंसर है वो option C Atharvaveda. Next question है, निकोटीन था। मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन फिर से पूछे जा सकते हैं। इसका जो राइट आंसर है वो ऑप्शन डी रशियन व्यापारी। निकोटीन जो है रशियन एक रशियन का एक व्यापारी था। ये थे twenty plus important question. Video कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं और अगले पार्ट भी जल्दी चाहते हैं तब भी कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।